Welcome to my YouTube channel Asset Guide. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से एक नए मर्चेंट को रजिस्टर किया जाता है। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमें सबसे पहले DealShaker ओपन करके और यहाँ पर अपना मर्चेंट ऑफिस खोलना है। जब आप अपने मर्चेंट ऑफिस पर जाएंगे तो कुछ इस टाइप का फीचर मिलेंगे, my deal, merchant account, address book, review status, ये सब। तो यहाँ पर आप मेरा नाम भी देख सकते हैं, मैं यहाँ पर अप्रूव्ड मर्चेंट हूँ और इसके नीचे डिस्क्रिप्शन है, नीचे मर्चेंट टाइप मैं इंडिविजुअल हूँ। तो अगर आपका कोई रजिस्टर्ड बिजनेस है तो आप उसे रजिस्टर्ड कर सकते हैं, अदरवाइज आप इंडिविजुअल भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको रजिस्टर करना है। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से एक नए मर्चेंट को ऐड करना है और वो भी बिना किसी सब्सक्रिप्शन के। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले मर्चेंट ऑफिस वाला जो विंडो है इसको इधर राइट साइड में जाना है। यहाँ पर ऐड न्यू मर्चेंट का ऑप्शन आएगा, तो आप इस पर या तो इसे नई टैब में खोल सकते हैं या यहीं पर भी खोल सकते हैं। तो मैंने ये नई टैब में खोला है, मैं अब आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके का ऑप्शन आता है। तो जब हम ऐड ए न्यू मर्चेंट पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप की विंडो हमारे सामने खुलकर आएगी। यहाँ पर दिया हुआ है add new merchant account, upon registering a merchant the country manager will be notified, expect a review within five working days. तो जैसे ही यहाँ पर कोई नया मर्चेंट रजिस्टर होगा, जो कंट्री मैनेजर हैं उनके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंचेगा और वो पाँच दिन के अंदर इसको जो है वेरीफाई करेंगे, रिव्यू करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर अपनी लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं, चाइनीज, जापानीज, स्पेनिश, रशियन, पुर्तगाली, जर्मन, जो भी आप चाहें। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट रहती है, आप इंग्लिश में इसको कर सकते हैं। हिंदी का अभी तक यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन पिछले DealShaker इवेंट में बताया गया है कि जल्द ही यहाँ पर हिंदी में भी एक ऑप्शन आने वाला है, तो आप हिंदी में भी ये चीज़ें कर पाएंगे। सबसे पहले आपको अपना मर्चेंट नेम यहाँ पर लिखना है। इसके बाद आप अपने बिजनेस के बारे में डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद आप किस प्रकार की डील को DealShaker पर रन करना चाहते हैं, क्या आप प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, वो उसको यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। अगर आप अगर आप इंडिविजुअल सेलर हैं तो इंडिविजुअल को सेलेक्ट करें, बाय डिफ़ॉल्ट ये इंडिविजुअल ही रहता है। अगर आप कोई बिजनेस मर्चेंट हैं, आपका कोई रजिस्टर्ड बिजनेस है, तब आप बिजनेस सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। अब हम आगे बढ़ते हैं, आपको अपना बिजनेस एड्रेस देना है, कंट्री यहाँ से सेलेक्ट करनी है। ड्रॉप डाउन में करके आप कोई भी कंट्री, जिस कंट्री में आप रहते हैं उसको सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आपको स्टेट अपना देना है, सिटी यहाँ पर लिखना है, इसके बाद पिन कोड यहाँ पर लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एड्रेस लाइन लिखनी है, अपना एड्रेस जैसे कि आपका स्ट्रीट नंबर, हाउस नंबर, इस टाइप प्लॉट नंबर, इस तरीके से आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद आपको अपना कंट्री कोड ड्रॉप डाउन करके सेलेक्ट करना है। अगर इंडिया में है तो आपका प्लस नाइन वन है। इसके बाद अपना फ़ोन नंबर यहाँ पर लिखना है। इसके बाद आपको बिज़नेस ईमेल यहाँ पर लिखना है, यानी कि जिस ईमेल के थ्रू आपके कस्टमर आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं वो वाला बिज़नेस ईमेल आपको यहाँ पर लिखना है। आपकी अगर कोई अपनी बिज़नेस वेबसाइट है तो वो यहाँ पर लिखनी है। यहाँ पर आपको इन दोनों टर्म्स को एक्सेप्ट कर लेना है और इसके बाद ऐड मर्चेंट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको वेबसाइट की रिक्वायरमेंट होती है।
आपको मैं एक और चीज़ यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि हमारे जो कूपन हैं यहाँ पर अवेलेबल लगे हुए वो वेबसाइट डिज़ाइनिंग से ही रिलेटेड है। तो अगर आपको वेबसाइट डिज़ाइनिंग करवानी है वर्डप्रेस वेबसाइट DealShaker की मदद से, तो आप हमारे कूपन भी बाय कर सकते हैं। हमारी डील को बाय परचेज़ करके जो है हमसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद आप अपनी वेबसाइट भी डिज़ाइन करवा सकते हैं। तो ये एक तरीके से मेरी अपनी डील का प्रमोशन भी यहाँ पर हो गया। तो इस तरीके से आप एक नए मर्चेंट को रजिस्टर कर सकते हैं। इसके बाद उनको आप कॉइन ट्रांसफ़र कर सकते हैं और वो भी DealShaker के प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये एक कंप्लीट प्रोसेस है एक नए मर्चेंट को कैसे ऐड करना है। इसके साथ साथ अगर आपका कोई और क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप चाहें तो हमारी वेबसाइट पर भी जाकर पूछ सकते हैं। मैं अभी ये सारे कमेंट के जो क्वेश्चन हैं पूछो डॉट ओ आर जी पर उसके आंसर देता हूँ, तो आप वहाँ पर भी जाकर उनको चेक कर सकते हैं। एक एक क्वेश्चन का आंसर वहाँ पर आपको मिल जाएगा सेपरेटली। तो ये भी काफ़ी अच्छा प्रोसेस है क्वेश्चन के आंसर को जल्दी से लेने का। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guuide.